माइक का स्टेंड देख रहा है कि उस्टेंड का में रिवियू करने वाला हूँ हूँ यह मैं ने अमेजोन से मंगवाया था ऑप अमेजोन से मंगवाया था तरक्रीबन चार्सो पचास रूपिय का यह स्टेंड मुझे एसकी स्ट्सेंथ आप देखी रहे हैं मेंने लगाया हुआ है आरे और यह अभी तीन चार दिन हुआ है इसका आप देख सकते हैं यह期क्ष के इसका बॉक्स क्लियर देख है कि कि जबें सकते हैं पुआ alignment प्रोफेशनल रेकोर्डिंग माइक्रोफोन स्टेंड डवल्यू आर्ट थर्टिफाइव सो इस तरह का कुछ यह माइक का स्टेंड माइक नहीं कहेंगे यह आप फोटो में भी देख सकते हैं हुआ है कि यह जो स्टेंड है वह बहुती जबड़्ड इस्टेंड है बहुती कम कि मिल रहा है दूसरे भी स्टेंड मैंने देखे थे वह बहुत में अधे ते सो ये मुझे कुछ में पढ़ा है 450 में शॉछ सवरी और इस तरह का कुछ इसमें आप picture भी देख सकते हैं और आप देख लिए stand को है से स्की quality जो है वह बहुत ही बढ़िया है clear है सब और इसमें दोनों माइक में आप यूज कर सकते हैं आप जो है वह dynamic mic के लिए भी इसका यूज कर सकते हैं और अगर आपके पास conditional mic माइक्रोफ़न है तो भी आप वह यूज़ कर सकते हैं इसमें दोनों के रिलेटेड ओप्षन्स दिये हैं कैसे दिये वह मैं आपको बता हूँगा मैं जो भी माइक यूज़ कर रहा हूं वह कंडिशनर माइक है यह डायनमिक नहीं है और यह आप जो देख रहे हैं यह डायनम कर दिया और अपने जो माइक का ये वाला पॉशन है उसको मैंने वहां पे लगा दिया एक स्कूरू बूल स्कूरू भी यहां पे लगा हुआ है जो आपको निकलना होगा इसमें कुछ ऐसी गाइड लेंग नहीं दी हैं लेकिन मैंने ये खुद देखा किस तरह से इसको निकाल सकते हैं और किस तरह से हमारा जो मायक है उसको होंगे कर सकते हैं तो अगर आपके पास डाइनेमिक माइक है तो ये भी आपको चाहिए होगा ये भी साथ नहीं आता है अगर आपको कंडिशनर माइक है तो डायरेक्टी जैसे मैंने यहां पर लगाया है इस तरह से आप फोल्ड करके लगा सकते हैं माइक के स्टेंड की जो कॉलिट है वो बहुत ही अच्छी है इसलिए ही मैंने ये वीडियो बनाया है इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है और बहुत ही है जैसा सोचा था वैसा नहीं है कि चलो कि बनाने के लिए सायद बनाया होगा और आपको सस्ते में मिल रहा है तो नहीं अच्छा होगा ऐसा नहीं है बहुत ही अच्छा माइक है और आप पी ले सकते हैं इसको बस एक चीज़ दियान रखने हैं आपको कि आपका एड्रस सही होना चाहिए तब ही अमेजन वाले इसकी दिलोरी देंगे वन्ना मैंने दो तीन बार मंगवाए था लेकिन एक दो बार तो पूरा ओर्डर भी आ गया कम प्लीट हो गया सब लेकिन बंदे को अडर से नहीं मिला तो ऐसा कुछ हैं अमिजन में अनुकि क्या बता हूं मैं जा थोड़ा बहुत बहुत यह प्राबलम हुए और अभी अच्छा है इंक रीब और यह फिंग अच्छी बहुत है यह āची अथ destacate का है बहुत ही मजब आएगा और आप भी मेरी तरह चाहिद पर्चेस कर सके यह तो फिर लेना हो तो आप ले सके ऐसा कुछ है माइक का स्टेंड देख सकते हैं गिर गए आप से भी इस तरह का कुछ है डवल्यू आर थर्टीफाई माइक्रोपॉंट ठीक है मिलते है अगले वीडियो में पाता बाइक्र १िर आर थर्टीफाई झाल kw से अप लब पावस कर सकते हैं झाल झाल